हाई यूर बेहनों जब किसी व्यक्ति उसकी मुल्भुत्स विदाएं मिलती है तो उसका आत्मविश्वाद बहुत बढ़ जाता है बढ़ता हुआ यह आत्मविश्वाद छेत्र का भी विकास करता है और देश का भी विकास करता है आज हमारी सरकार उन लोगों उन छेत्रों तक पहुंचने का प्रयास कर रही है जहां पहले सुविधाएं नहीं पहुंची थी अब व्यवस्ता ने उनको सुविधा देने पर बल दिया है पहले लोगों ने सब कोज उनके नसीब पर छोड़ दिया आप सोचिए 2014 से पहले तक देश के हर सो परिवारों में सो परिवारों में से सिरफ पचास पचपन परिवारों के याने करीब करीब आधे गरों में ही एलपीजी गैस कनेक्शन था हसम में तो रिफाइनरी और सुविधाओं के बावजूद भी सो में से सिरफ चालिश परिवारों के पास ही गैस कनेक्शन उपलत था साथ लोगों के पास नहीं था गरीब बहनों बेटियों को रसोई के धुए और विमारियों के जान में रहना उनके जीवन की बहुत बड़ी मजबूरी थी हमने उज्वला योजना के माद्गम से इस्थिजी को बदल दिया है असम में आज गैस कनेक्शन का दाइरा तक्रीबन करीब करीब सब्त प्रतीशत हंड्रेट परसें हो रहा है यहां बोगई गाम रिफाइनर के इर्दगिर्द के जिलों में ही 2014 के बाद तीन गुना से जादा LPG कनेक्शन बड़ गए है अब इस बार के केंद्रिय बजेट में एक करोड और गरी पहनों को उजवला के मुप्त LPG कनेक्शन ने का प्राधान किया गया है साथ्यों गैस कनेक्शन हो विजली कनेक्शन हो खाद उत्पादन हो इसमें कमी का सक्से जादा नुक्सान हमारे देश के गरीब को हमारे देश के छोटे किसान को ही होता आजादी के दसक और बाद भी जिन अठारा हजार गाउं में बिजली नहीं पहुंची थी उनमें से अधिक्तर गाउं असम के थे नौर्थिस के थे पुर्वी भारत के अनेग फर्टिलाजर कारखाने गैस के अभाव में या तो बंद हो गए या फिर बिमार गोशिद कर दिये गए बुगतरा किसको बड़ा यहां के गरीब को यहां के मत्रपर को यहां के नवजवान को पहले की गल्पियां को सुधारने के लिए उसका काम हमारी सरकारी कर रही है आज प्रधान मंती उर्जा गंगा योजना के तहट पूर्वी भारत को दुनिया की बड़ी गैस पाइट लाइन मैंसे एक के जरिये जोड़ा जा रहा है निती सही हो नियत साब हो तो नियत भी बदल जाती है नियती भी बदलती है बुरी नियत का खात्व हो जाता है और नियती जन जन का फाज्य भी बदलती है आज देश में जो गैस प्राइप्लाइन का नेटवर्क तैयार हो रहा है देश के हर गाउं तक अप्तिकल फाइबर बिचाया जा रहा है हर गर्ण जल पहुचाने के लिए पाइप लगाया जा रहा है ये भारत मा की गोद में ये जो सारा इंफास्टर बिचाया जा रहा है वो सिरफ लोहे की पाइप या फाइबर नहीं है ये तो भारत मा की नई भाग्य देखायें दोस्तों आपको ये वीडियो कैसा लगा और आपका इस बारे में क्या विचार है ये हमें नीचे दिये कमेंट बॉक्स में लिखकर जरूर बताएं साथी इस वीडियो को लाइक करें जिससे हमें और वीडियो बनाने के लिए मोटिवेशन मिलेगा